बुखिये बहन जी, आप मंदिर में नहीं जा सकती है हर एक क्यों पहन जी, मैं मंदिर में क्यों नहीं जा सकती बहन जी, देखिये, आपके वस्त्र उचित नहीं है मंदिर में जाने के लिए पहन जी, इन कपड़ों में क्या प्रॉब्लम है देखिए बहन जी मुझे आपसे कोई समस्या नहीं है लेकिन ये आपके वस्तर उचित नहीं है मंदिर में जाने के लिए मंदिर की भी एक मर्यादा होती है क्रिपया करके उसका उलंगन मत कीजिए देखिए बंडी जी मुझे मत बताइए कि मुझे कैसे कपड़े पहनने चाहिए और कैसे नहीं और आप जैसे लोगों की वज़े से ही ना अनिविश्वास रहा दुनिया में और मैं मंदिर आई हूँ मैं मंदिर दर्शन करके ही जाओगू बेंजी हाँ जुडवा लीजी मुझे से खुरपय करके आप सूट या साड़ी पहना ये खुब दर्शन कीजिए ना लेकिन आप ऐसे नहीं जा सकती हलो हाँ भाई बोल क्या है अरे इतने गुसद ना करूं तो और क्या करूं यह मंदिर का पंड़क अपना पहाँ पतानी क्या समझता है मैंने इसनी अच्छी खांसी स्कॉर्ट पहन रखी है पर कह रहा है कि आप मंदर में अंडर नहीं जा सकते अब ये मुझे बताएगा तो मुझे क्या पहनना चीन और क्या नहीं अच्छा चल तो अपना मूट करा मत कर अगई भार गूम के आते हैं तेरे मूट ठीक करते हैं मुझे नहीं चड़की गूमने अरे तु छोड़ना यार एक काम कर मौल के भार में जैना अरे भाई कहा है तो तेरे पीछे खड़ाओ देख मुझे नहीं दिखाए तेरा कई तो तू पागल पागल हो गया है कियो यह के पहन के है क्यों इन कपड़ों में क्या दिखकत है यार आप मौल जा रहे है ना तो हैसे कपड़ों में जाएंगी तुझे ना मौल में कोई गुष्ण बिन्नी देगा मौवी कहांसे देखेगा क्यों नहीं मिलेगी एंट्री मेरी मर्ज़ी में जो मर्ज़ी कपड़े पहन हो यार अब वो लोग सिखाएंगे वोजे कौन से कपड़े पहनने चाहिए तुझे नहीं पता कि मौल में ऐसे कपड़े नहीं पहन पहनते है अरे हर जगा का अपना एक ड्रेस कोड होता है तो ऑफिस जाता है तब तो फॉर्बस पहन की चाता है ये दोती और कुर्टा तो नहीं पहन की चाता है मैं भी तुझे यही समझाना चाहता हूँ कि हर जगा का अपना एक ड्रेस कोड होता है तुझे पता है तब तु मंदिर से आई ना मैं गया था पंडित जी के पास और पंडित जी ने तुझे क्या गलत कहा उनने यही तो कहा हाज जोड़के कि बस मंदिर के एक मर्यादा है सूट या साड़ी पहन के आओ किसी दूसरे धर्म सलपे अगर तु ये कपड़े पहन के जाएगी वो तुझे अंदर गुशने भी नी देंगे हमारे सनातन धर्म का वजाथ हम लोगों ने बना रख है हमें क्यों शेर माती है अपनी परंपराओ हमारी आस्थाओं को फॉलो करने में मैं समझ नहीं पाता है अब हम बड़े हो जाते हैं तो हम हर चीज में लॉजिक डूणने लगते हैं तरक मितर करने लगते हैं अगर तु जहन से स्टोचे और समझे न तो हमारे धर्म में हर चीज का एक लॉजिक है पर नहीं, हमें तो हमारे धर्म का मजाग बनाना है, हमारी आस्थाओं का मजाग बनाना है, हमें ही अपनी संस्क्रिती और संस्कारों से शरम आती है हम इन चीजों का फॉलो नहीं करना चाहते हैं जबकि Western Culture का फॉलो करने में तो हमें को इत्रीज नहीं होती तो मेरे कहने का मतलब सिफ इतना है कि हमें अपने संसकारों को अपनी सलस्क्रिती को और अपनी परंपराओं को फॉलो करना चाहिए ना कि उनका मसाद बिनाना चाहिए सॉरी भाई प्लीज मुझे मास कर दे अब मुझे समझ में आया कि पंड़िजी क्या कहना चाहते है थांक्यू मुझे इस सरसे समझाने के लिए और आगे से मैं इस चीज का ध्यान रुखूंगी कि मैं ना अपनी सलसक्रित को बोनू ना अपने सलसकारों गर कवे लिए दूसरों की सलसक्रिती से प्रभावत होकर अपनी सलसक्रिती में बदलाब ना करें